नमस्कार देवियों और सज्जनों, तो आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे honsla rakh मूवी के बारे में, जो एक पंजाबी मूवी है। और जब ये थिएटर्स में आई थी तब इसको मैं नहीं देख पाया था, हम्म, शायद कोई काम था या फिर पैसे नहीं थे या फिर कुछ कुछ तो रीज़न था, मुझे अभी याद नहीं है। लेकिन जब इसे ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ किया गया तो मुझे लगा कि यार इसको देखना चाहिए, क्योंकि इसका ट्रेलर मुझे काफ़ी पसंद आया था जब मैंने इसका ट्रेलर देखा था। और ये जो मूवी है तकरीबन ढाई घंटे के आसपास है और इसमें आप लोगों को diljit dosanjh, Sonam Bajwa और Shehnaaz Gill मुख्य भूमिका में नजर आने वाले हैं। और अब इस मूवी की स्टोरी की बात कर लेते हैं। देखो, स्टोरी बताने से पहले मैंने इसका ट्रेलर फिर से देखा, यानी एक बार तो पहले ही देख लिया था लेकिन फिर से एक बार और देखा। मैं कहा यार इसमें उतनी ही चीजें बताऊं जितना इस ट्रेलर में बताया गया है, अगर उससे ज्यादा बताया तो फिर मुझ, मुझ पर फिर से इल्जाम लगेंगे भाई स्पॉइलर स्पॉइलर स्पॉइलर, क्योंकि मुझ पर लगते आ रहे हैं। और इस बार मैं पूरी कोशिश, पूरा ध्यान रखूंगा कि मैं कोई भी स्पॉइलर ना दूं। वैसे मुझे लगता नहीं है मैं स्पॉइलर देता हूं, फिर भी पता नहीं लोगों को क्यों लगता है स्पॉइलर आ रहे हैं। बस लास्ट में पिछली वीडियो में कुछ छोटी सी बात बोलती थी, खैर खैर उसको भी स्पॉइलर मिल गया। मतलब मैं नहीं कोश, पूरी पूरी कोशिश करूंगा मैं ताकि आपको कोई भी स्पॉइलर ना दो, बार बार ज्यादा हो रहा है। ओके, स्टोरी की बात कर लेते हैं। एक व्यक्ति जिसका नाम होता है यंकी, उसकी एक वाइफ है स्वीटी। स्वीटी और स्वीटी को बच्चे पसंद नहीं है तो उनको एक बच्चा हो जाता है, जिसके चलते स्वीटी यंकी को तलाक दे देती है और बच्चा भी उसी को दे देती है कि तू ही संभाल इस बच्चे को, मुझसे नहीं संभाला जाएगा, मुझे तो अपना करियर बनाना है। जो एक थॉट, जो नई प्रकार की सोच बन के आ रही है, तो वो वाली इसके अंदर दिखाई जाती है। अब यंकी को जॉब भी करनी है और अपना बच्चा भी संभालना है, तो इन सब चीजों को लेकर जो वो अपनी लाइफ को यहां पर दिखाते हैं। फर्स्ट हाफ में इतना दिखाया जाता है, तो इसको बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग वे में दिखाया गया है। और फिर जब बच्चा थोड़ा बड़ा होता है तो यहां पर यंकी सोचता है कि यार बहुत हो लिए यार, अब अकेले अकेले, अब एक मतलब नई लाइफ पार्टनर भी आनी चाहिए लाइफ में, मतलब एक से मन नहीं भरा तो दूसरी चाहिए। <laughs> खैर मजाक कर रहा हूं। तो वहां पर एक नई वाइफ को ढूंढने में की तलाश स्टार्ट हो जाती है यहाँ पर। तो इन सब चीजों को एक बढ़िया वे में हमारे सामने रखा गया। देखो, फर्स्ट हाफ इसका मुझे सही लगा, एवरेज लगा, मतलब कि उसमें इतना ज्यादा मैंने एंजॉय नहीं किया क्योंकि उसके अंदर एक स्टोरी बेस तैयार किया जाता है, या फिर कहें कि यंकी की और जो स्वीटी की जो लाइफ है, उनका प्यार होना, उनका फिर शादी होना, उनको बीच जो मनमुटाव है वो होना, फिर यंकी अपने बच्चे को कैसे बड़ा करता है, ये सब दिखाया जाता है। यंकी जो अपने बच्चे को जो बड़ा कर रहा है तो उसका जो पार्ट है वो काफी मजेदार लगा, जैसे जिसके सामने प्रॉब्लम आ रही है वो काम को लेकर भी सारी चीजें, ये काफी पसंद आया मुझे फर्स्ट हाफ का तो। आ, लेकिन ज्यादा उतना मुझे पसंद नहीं आया एज कंपेयर टू इसका जो सेकंड हाफ जब स्टार्ट होता है उसके अंदर तो यार सच में मैंने बहुत एंजॉय किया इस मूवी को।
जब Sonam Bajwa यहाँ पर आती हैं और जो diljit dosanjh है वो उनके साथ बातचीत होती है, जो डायलॉग होते हैं, इवन जब आप ट्रेलर देखोगे तो उसके अंदर फोन पे चैटिंग करते वक्त diljit dosanjh जब उनसे बात कर रहे होते हैं तो वो डायलॉग मुझे काफी पसंद आए थे, मतलब मैं उस पर बहुत ज्यादा हंसा था। तो सेकंड हाफ काफी बढ़िया as compare to first half से। और देखो मैंने अपनी पिछली वीडियोस में ये बात बोली हुई है कि जब भी मुझे कोई हंसना होता है और एक फैमिली वाली मूवी देखनी होती है, बिल्कुल साफ सुथरी मूवी देखनी होती है, तो मैं पंजाबी मूवी को ही प्रेफर करता हूं। सबसे टॉप लिस्ट पे रहती है पंजाबी मूवी जो हंसी मजाक की आई है, मुझे सच में वो बहुत पसंद आती है। तो एक तो रीजन ये था कि कुछ हंसी मजाक का देखा जाए, अ, काफी टाइम से थोड़ा सीरियस सीरियस चल रहा है, तो मुझे लगा कि यार थोड़ा बहुत हंसी मजाक का देखा जाए, तो इसलिए पंजाबी मूवी आई हुई थी तो ओटीटी प्लेटफॉर्म पे अमेजोन के ऊपर आप देख सकते हैं, तो इसको मैंने इसलिए वहां पर चुना। तो मुझे कोई रिग्रेट नहीं है, मुझे काफी अच्छा लगा इसको देखकर, अ, मैं हंसा हूं, मतलब एक जो टेंशन थी दिमाग में वो भी इसमें दूर हुई है। इसको जब देख रहा था तो वो टेंशन ही नहीं आ रही थी। मूवी के अंदर कुछ एक ऐसे सीन आते हैं या फिर कुछ ऐसी सिचुएशन हमारे सामने आती है कि जहां लगता है कि यार ये तो बहुत ज्यादा मतलब सीरियस होने वाला है, यार इस चीज को अब कैसे टैकल किया जाएगा, वो इतने बढ़िया तरीके से कॉमेडी वे से हमारे सामने आते हैं, यार पता ही नहीं चलता यार वो बात बोल दी गई और उस पर इतना हंसी मजाक हो रहा है। वो जो मतलब काफी सारी चीजें मैं बताना तो नहीं चाहता हूं, मतलब बताना चाहता हूं बट बता नहीं सकता एक्चुअल में ये बात है। खैर मैं नहीं बताऊंगा, टेंशन ना लो। तो ओवरऑल मूवी बताऊं तो मैं यार आप इसको देख सकते हो यार, अच्छे से इंजॉय भी करोगे, अपनी फैमिली के साथ देखिए, बच्चों के साथ देखिए। और पंजाबी मूवी में है ऐसा नहीं है कि पंजाबी लैंग्वेज में है तो ऐसा नहीं है कि आपको ये समझ नहीं आएगी, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है पंजाबी को समझने का। इवन गाने सुनते हैं तो वो समझ आ जाते हैं तो मूवी भी अच्छे से समझ आ जाएगी। तो इसमें कोई बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, आप इसको समझ नहीं पाएंगे। तो एक बढ़िया लैंग्वेज के साथ बढ़िया मतलब कॉमेडी है इसके अंदर, आप इसको देखिए, स्टोरी भी अच्छी है, आप बेशक अपनी फैमिली के साथ देखेंगे तो बहुत इंजॉय करने वाले हैं। तो मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा 6.5 आउट ऑफ 10। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी, अगर नहीं देखी है तो जाकर देखिए, डेफिनेटली आपको पसंद आने वाली है। अगर आपको पंजाबी समझ में आती है और नहीं भी आती तो देखो यार कोई बड़ी चीज नहीं है समझना उसको। तो बस आज के लिए इतना रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।